हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आपने avengers एंड गेम मूवी तो देखी होगी और आपने ये भी देखा होगा कि इस मूवी में कितना एक्सटेंसिवली VFX यानी कि visual effects का यूज किया गया है। I mean, इस कदर सुपर हीरोज की Movies विदाउट VFX आपको पता है कैसे लगेगी?
Ah, that's the best part of it.
VFX इन जैसे फिल्मों का माई बाप होता है जो इन मूवीज को सड़क से उठा के स्टार बना देता है। थानोस की बॉडी से लेकर फाइट सीन सब visual effects के ही सहारे इतने रियलिस्टिक और धांसू से दिखते हैं। और वैसे आज ऑलमोस्ट हर एक मूवी में किसी ना किसी तरीके से visual effects जरूर यूज किए जाते हैं। जरूरी नहीं है कि वो सिर्फ एक सुपर हीरो मूवी ही होनी चाहिए। और मूवीज ही नहीं, लो बजट यूट्यूबर्स भी आजकल green screen VFX का यूज करने लग गए हैं। जैसे आप देख सकते हो ये वीडियो green screen में शूट किया गया है। और आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम फिल्मों में यूज किए गए visual effects फिल्मों में क्या कमाल करते हैं उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। और यहां तक कि visual effects का क्या इतिहास रहा है, I mean ये आइडिया, ये टेक्नोलॉजी आखिर लोगों को कैसे आई, इस बारे में भी थोड़ा सा ज्ञान पे लेंगे। So without wasting any time, let us get started with our today's video titled Hollywood और BOLLYWOOD Movies में visual effects का कमाल। सो फ्रेंड्स, मनुष्य प्रजाति को हमेशा से ही अद्भुत मगर अमेजिंग चीजें देखने का शौक था और इसीलिए कई सदियों से magic tricks और मैजिक शोज इतने पॉपुलर रहे हैं। और फिर मूवीज के आने के बाद यही मैजिकल ट्रिक्स सिल्वर स्क्रीन्स पर भी देखे जाने लगे। और फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि मोशन पिक्चर्स में ही सबसे पहले, वो भी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में visual effects यूज किया गया था और कोई भी और इंडस्ट्री में नहीं। बिल्कुल अर्ली 19th century में मूवी मेकिंग की शुरुआत हुई थी और शुरू से ही जो दृश्य इनमें दिखाते थे उनमें भी कोई बेसिक किस्म के visual effects का यूज किया जाता था। शुरू से ही फिल्म मेकर्स कैमरा से एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे ताकि स्क्रीन पर मैजिक सा क्रिएट हो सके। वो कुछ सिंपल टेक्निक्स जैसे डबल एक्सपोजर टेक्निक्स यूज कर रहे थे जिसमें एक शॉट को रिवाइंड करके उस पर दूसरे सीन को शूट किया जाता है। और इस टेक्निक के फाउंडर और मास्टर रहे हैं जॉर्ज मेलीज, जिन्हें the father of visual effects भी कहा जाता है। और क्या तुम जानते हो कि इस आदमी के पीछे सबसे कमाल बात क्या है? ये खुद एक जादूगर था, एक मजिशियन। तो इसमें कोई कमाल की बात नहीं है कि ऑब्वियसली जैसे ये रियल लाइफ में करता था, इसके मन में ये ख्याल जरूर आया होगा कि क्यों ना मैं ये सिल्वर स्क्रीन में भी दिखाऊं लोगों को। मेलीज ने मोशन पिक्चर्स की शुरुआत से ही ऐसी अनोखी टेक्निक्स अपनी शूटिंग में यूज की कि जिसे देखकर लोग अचंभे में पड़ जाते थे। उनकी 1898 की film the four troublesome heads में उन्होंने सबसे पहली बार मैट स्क्रीन का यूज किया था। अब जरा इस सीन को देखो दोस्तों, क्या लगता है उन्होंने ये सीन को बनाने के लिए आखिर किया क्या होगा? 1898 का जमाना है, भूलो मत।
यार कुछ ज्यादा नहीं, बस उन्होंने एक सिंपल सी ट्रिक यूज की थी जिसमें उन्होंने कैमरा के लेंस के एक हिस्से को एक कपड़े के टुकड़े से कवर कर दिया था ताकि उस पर रोशनी ना पड़ सके और सीन आराम से शूट हो सके। और फिर वो पलटा के बाकी के स्क्रीन के लेंस को भी कवर कर देते थे और उस पहले पार्ट को खुला रखते थे ताकि उस पार्ट से सीन को शूट किया जा सके। और इससे पुरानी फिल्म में ऐसा नजर आ रहा था कि ये आदमी अपना सर अपने जिस्म से अलग कर रहा है। जॉर्ज मेलीस की इन्वेंट की गई ये टेक्निक कई सदियों तक फिल्मों में फिर बाद में यूज करी जाने लगी और उन्होंने खुद इसका यूज करके आगे चल के 1902 में सबसे पहली दुनिया की साई-फाई फिल्म बनाई जिसका नाम था a trip to the moon. इस फिल्म को बनाने में कई एनिमेशंस और ऑप्टिकल इल्यूजन्स का यूज किया गया है और यहां तक कि 4000 फिल्म रोल्स का भी यूज किया गया है। और जैसे कि आप इमेजिन कर सकते हो, उस जमाने में यह टेक्नोलॉजी भी बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव थे। मिस्टर मेलिस के तो जेब खाली हो गए थे और उसके ऊपर से उसके बाद जो हुआ पायरेसी, उसने उनको बहुत ही बड़ा घाटा दिया। मगर फिल्मों के लिए और visual effects के लिए उनका जो पैशन, उनका जो जज्बा था, उसने कई दशकों तक आने वाले फिल्म मेकर्स को इंस्पायर करते रहे और उनके टेक्निक्स को ही एज अ बेस रखकर उस पर और इंप्रूवमेंट्स आते गए। और फिर आया साल 1933, जिसमें अपने जमाने के सबसे आउटब्रेकिंग और सबसे अमेजिंग फिल्म VFX industry में the king Kong बनी। और तुम लोगों ने अभी किंग कॉन्ग मूवी तो देखी है, उसमें लीड कैरेक्टर कैसे एक एनिमेटेड फिगर है, कैसे टोटली VFX डिपेंडेंट मूवी है वो। ये मूवी special effects के बिना पॉसिबल ही नहीं हो पाती और इसीलिए इस मूवी ने सेट किया the text book definition of why visual effects is gonna be very important in movie industry. इस मूवी में कैमरा के stop motion techniques, miniature sets, mechanical props और special effects के जरिए इस अनोखी कहानी को सिल्वर स्क्रीन पर ऑडियंस को दिखाया गया। और इस सीन में किंग कॉन्ग का 18 इंच का मॉडल यूज किया गया था और उसके द्वारा कब्जा कर ली गई लड़की बस सिर्फ एक डॉल है। और ये गुफा जो आप देख सकते हो और कुछ नहीं बल्कि मैट पेंटिंग्स है, ऐसे रियलिस्टिक सीन्स जो ग्लास पे पेंट किए जाते थे और सेट्स पे यूज किए जाते थे। और अब दोस्तों हाल ही में एक और एक किंग कॉन्ग की लेटेस्ट मूवी रिलीज हुई थी जिसमें ऑफ कोर्स इसके पुराने फ्रेंचाइजी की तरह हाई टेक्नोलॉजी VFX की जरूरत पड़ी थी। लेकिन जस्ट because ये मूवी आज के दशक में बनी है 70 सालों बाद, तो देख लीजिए VFX industry में कितने अलग ही लेवल पर एडवांसमेंट हुआ है। I mean just look at before and after. By the way, ये लेटेस्ट मूवी में ज्यादातर CGI graphics यानी कंप्यूटर जनरेटेड इमेजरी का यूज किया गया है। एनीवे, चलते हैं हमारे पुराने किंग कॉन्ग के जमाने में। किंग कॉन्ग के 40 साल बाद एक और एक फिल्म रिलीज हुई जिसने फिल्मों में visual effects के यूज को हमेशा के लिए रेवोल्यूशनाइज कर दिया। और मेरे मूवी बफ दोस्तों, क्या बता सकते हो वो मूवी कौन सी थी? वेल, अगर आपको पता है तो ऐसा कीजिए, वीडियो को यहीं पर पॉज करके नीचे कमेंट कीजिए, चीटिंग मत करना।
सो उम्मीद है दर्शकों आपने अपने आंसर्स को नीचे कमेंट किया है और अगर आपका जवाब है Star Wars then congratulate yourself because that's right. So well friends, ये फिल्म को बनाते वक्त एक बहुत ही अचंभित चीज हो गई थी। हुआ यूं कि इस फिल्म के बनने के दौरान 20th century fox studio ने अपना इन हाउस special effects का जो डिपार्टमेंट है उसको क्लोज कर दिया था और डायरेक्टर जॉर्ज लूकस को नए हथकंडे अपनाने पड़े। मतलब भाई की सिचुएशन समझो, मूवी बनानी है, डिपार्टमेंट को फायर कर दिया है और हमें कुछ नया क्रिएट करना होगा। कहते हैं necessity is the mother of invention, तो यहां पर क्या इन्वेंशन हुआ? इसी तकलीफदायक सिचुएशन ने इंडस्ट्रियल लाइट और मैजिक इफेक्ट्स को जन्म दिया। इसमें कंप्यूटर्स का यूज किया गया था कैमरा को कंट्रोल करने में और फिर special effects बनाए गए थे जो पहले के प्रोसीजर से बिल्कुल उल्टा था। याद है राइट, अब से पहले प्रॉप्स को मूव किया जाता था और कैमरा एक ही जगह पर स्टैटिक रखा जाता था, लेकिन अब से ये चीज बदलने वाली है। फॉर एग्जाम्पल, पहली स्टार वॉर्स के ये सीन को देखिए जिसमें प्रॉप्स को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है और फिर लेटेस्ट स्टार वॉर के ये सीन को देखिए, है ना जमीन आसमान का फर्क। ओरिजिनल में प्रॉप बेस्ड special effects ज्यादा यूज किए गए थे, जबकि अभी की फिल्म में कंप्यूटर जनरेटेड इमेजरी ज्यादा यूज किया गया है और इनके द्वारा इन्वेंट की गई ये टेक्निक आज तक 300 से भी ज्यादा फिल्मों को बनाने में यूज की गई है। Movies जैसे ट्रांसफॉर्मर्स, जुरासिक पार्क एटसेट्रा, ये सब VFX के बाप है। और अगर VFX industry में रैपिड बदलाव को अभी तक आप महसूस नहीं कर पाए तो ये देखिए एक और एक जबरदस्त कंपैरिजन visual effects के एवोल्यूशन के बारे में। ये सीन है 1982 में आई फिल्म ट्रॉन का, जिसे कुछ लोग वो पहली फिल्म मानते हैं जिसमें कंप्यूटर एनिमेशन यूज किया गया था, ना ही बस special effects के तौर पर बल्कि कैरेक्टर और प्लॉट डेवलपमेंट को और बेहतर बनाने के लिए भी। ये बाइक सीन इतना ज्यादा फेमस हुआ था कि आज भी इसे उस जनरेशन के लोग याद करते हैं। इससे आप अगर 2010 में आई हुई ट्रॉन फिल्म से कंपेयर करें तो ये बिल्कुल बचकाना काम लगता है। सो एनीवे फ्रेंड्स, बहुत ज्ञान पे लिया special effects की हिस्ट्री के बारे में। अब नजर डालते हैं कुछ ऐसे मूवीज पर जिसमें special effects बहुत ही ज्यादा एक्सटेंसिवली यूज किया जाता है और इन्हीं इफेक्ट्स की वजह से ये मूवी कहां से कहां पहुंच गई। अब visual effects के बारे में अगर हम बात करें तो जुरासिक पार्क से हम शुरू ना करें ऐसा हो सकता है क्या? 1993 में शुरू हुई ये सीरीज में अब तक भी फिल्में बनाई जा रही है, मगर पहली बार जुरासिक पार्क मूवी में जो डायनासोर देखने का मजा आया था वो मजा आज तक नहीं आया है। शुरू की फिल्मों में ज्यादातर एनिमेट्रॉनिक्स का इस्तेमाल किया जाता था, मगर आजकल बनाई जा रही फिल्म्स में सीजीआई और मोशन कैप्चर टेक्निक का ज्यादा यूज किया जाता है। और जब 90s की मूवीज की बात आती है तो मैट्रिक्स को कौन भूल सकता है। इस फिल्म का ये फेमस बुलेट सीन आज भी याद किया जाता है। इस पूरे सीन को एक ग्रीन रूम में शूट किया गया था और 360 डिग्री कैमरास का यूज किया गया था। इन कैमरास को एक एक सेकंड के डिफरेंस से ऑन किया गया था और इन सभी के फुटेजेस को कंबाइन करके ये आइकॉनिक सीन को क्रिएट किया गया। इस एक सीन में 12,000 फ्रेम्स पर सेकंड थे। Can you imagine that? साधारण से कैमरे के फुटेज में सिर्फ 24 फ्रेम्स पर सेकंड होते हैं। और फिर आते हैं हमारे hollywood के VFX industry में avengers के sequels।
Maybe smash a few things along.
ये फिल्म्स MCU यानी marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स का हिस्सा है। ये कॉन्सेप्ट लोगों को इतना पसंद आया कि आयरन मैन के रिलीज के साथ ही इनकी सारी फिल्म्स ने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा के रखी है और इनकी final franchise the end game ने तो सारे रिकॉर्ड्स ही तोड़ डाले। 2.5 बिलियन US dollars का टोटल कारोबार किया, which is outstanding. इस सीरीज में कुल मिलाकर 22 फिल्म्स है और हर एक फिल्म में CGI effects का बहुत ही एक्सटेंसिवली इस्तेमाल किया गया है और खास तौर पर avengers एंड गेम के फाइनल फाइट सीक्वेंस में ये सारे कैरेक्टर्स जो आप देखते हो, इसमें से मेजॉरिटी कैरेक्टर्स को CGI की मदद से ही बनाया गया है। जैसे कि थैनोस को बनाने के लिए जॉश ब्रोलिन को फेशियल रिकॉग्निशन टेक्निक का यूज करना पड़ा था और मार्क रफलो को यूज करना पड़ा था हल्क भाई बनने के लिए। तो अब फ्रेंड्स, बहुत हुई hollywood की बात। अब जब bollywood की बात आती है तो आपके मन में ऐसे कौन सी फिल्म स्ट्राइक करती है जिसमें VFX का यूज बहुत ही ज्यादा किया गया हो? अब मुझे तो पर्सनली bahubali या ra one ऐसी मूवीज याद आती है और यहां पर आप देख सकते हो कि विदाउट special effects शूटिंग कैसे होता है और special effects के बाद ये सीन्स कैसे दिखते हैं। Just amazing. Mister India भी एक ऐसी फिल्म है जिसमें भी special effects बहुत यूज किए गए थे और इस पर काम करने वाले एक टेक्नीशियन पीटर परेरा ने एक इंटरव्यू में बताया कि मिस्टर इंडिया को गायब होते हुए दिखाने के लिए बहुत सारे कैमरा डिसॉल्व फंक्शन को यूज किया गया था। इसमें एक सीन था जिसमें बच्चे मिस्टर इंडिया को एक रेड ग्लास के थ्रू देखते हैं और इस सीन के लिए मेलिस की मास्किंग टेक्निक का यूज किया गया था। शूटिंग के दौरान उन्होंने अनिल कपूर की बॉडी के लोअर हिस्से को एक ब्लैक पेपर से कवर कर दिया था और फिर कैमरा लेंस पर रेड फिल्टर का यूज किया गया और फिर उन्होंने दो सेपरेट शॉट्स को कंबाइन करके ये शॉट बनाया था। krrish फिल्म में भी बहुत सारी ऐसी ही टेक्निक्स का इस्तेमाल किया गया है जो hollywood में अक्सर यूज किए जाते हैं। krrish 3 फिल्म का प्लेन सीक्वेंस लोगों को बहुत पसंद आया और इसे बनाने वाले टेक्नीशियंस थे हैरी हिंगोरानी और केतन यादव। और आप बिलीव नहीं करोगे बट उन्होंने इस सीन पर एक साल तक काम किया। इस सीन के बारे में बताते हुए हैरी कहते हैं कि उन लोगों ने इस प्लेन के 56 वर्जन्स बनाए थे और फिर बाद में इसका बेस्ट वर्जन चुना गया।
Friends, that's pretty much it. और भी बहुत सारे BOLLYWOOD मूवी, मुझे इन मूवीज के बारे में इंफॉर्मेशन मिली तो मैंने आपको खुशी से प्रेजेंट किया। अब आपके हिसाब से, आपके नजरिए में कौन सी VFX movie सबसे एक अलग ही लेवल पर है और वो हमने मेंशन नहीं किया है, नीचे कमेंट करके शेयर करना हमारे साथ। और बस एक फाइनल क्वेश्चन कि जिस तरीके से VFX industry इतनी तेजी से एडवांस कर रही है, जस्ट इमेजिन 10, 15, 20 साल बाद हम कहां रहने वाले हैं। हम लिटरली CGI technology से रियल ह्यूमंस को ही रिक्रिएट कर पाएंगे। Amazing, right? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर ठोकना, मेरे चैनल getsetfly fact को सब्सक्राइब कीजिए, अभी कीजिए, और दबाइए नीचे दिया गया बेल आइकन ताकि आप हमारी आगे आने वाली कोई भी वीडियो की अपडेट को मिस ना कर सके। मिलेंगे बहुत जल्द in another exciting fact filled knowledge filled video. Till then, as always, stay curious, keep learning and as a result keep growing. जय हिंद।